बुस्तों याद रहे हैं यूट्यूब हमारे इस वीडियो की नोटिफिकेशन 19 लाख सब्सक्राइबर्स में से सिर्फ हजार लोगों को ही बेजेगा और थोड़ी देर में इस वीडियो को भी गायब कर देगा क्योंकि उसे अशलीलता से ज्यादा पैसे मिलते हैं नकि हमारे करने के कोशश करें तो हमें यह पता चलता है कि यह टिकनॉलिजीज मॉडर्न नहीं बलकि इनका विश्कार तो सद्यों पहले ही किया जा चुका है कुछ टिकनॉलिजी सद्यों पुरानी होने के बावजूद भी आज की मॉडर्न टिकनॉलिजी से कई गुना ज्यादा तरीन और रहसिमाई इंशियन टेक्नोलिजीज के बारे में जो आपको हैरान जरूर कर देंगे तो चलिए शुरू करते हैं नम्बू वान इज ओल्ड आटोमाटिक डो आटोमाटिक दर्वाजे दुनिया भर में इस्तेमाल किया जाते हैं सूपर मार्किट से लेकर स्कूलों और अस्पतालों से लेकर दफ्तरों तक आप शायद अपने जीवन में लगबग हर दिन इनका इस्तेमाल करते हैं लेकिन क्या आपको मालूम है कि इन आटोमाटिक डोस के शरुवात कब हुई थी? दोस्तों आपको इजानकर हरानी हो सकती है कि ये आटोमाटिक डर्वाजे वास्तब में प्राचीन ग्रीस में ओरिजिनेट हुए थे मशूर ग्रीक मैथेमेटिशिन हिरोन ओफ अलेक्जान्डरिया ने रस्यों और पुले की एक सीरीज की मदद से एक आटोमाटिक डोर सिस्टम का विश्कार किया था ये दर्वाजा उन्होंने ग्रीक के एक मंदर के लिए बनाया था मंदर में दर्वाजे का खुद बखुद खुलना एक अच्छा संकेत भी माना जाता था इसमें पानी को आग से गर्म किया जाता था और कंटेनर में पंप किया जाता था जो अपरेटिंग सिस्टम को अक्टिवेट करता था ग्रीक फायर दरसल बाइजन्टाइन इंपायर द्वारा इस्तिमाल किया जाने वाला एक हथियार था और ये कोई मामूली हथियार नहीं है बलकि ये आग फेकने वाली एक विनाशकारी मशीन थी ग्रीक फायर को आज के समय में बनाना बहुत मुश्किल है क्योंकि इसको बनाने का फॉर्मूला हम आज तक नहीं समझ पाए हैं बाइजन्टाइन सामराज ये इसका इस्तिमाल अपने दुश्मनों से बचाव के लिए करता था उन लोगों ने इस 7th century weapon का इस्तिमाल सालों तक अरब के अकरमन को रोकने के लिए किया था खसकर समद्र में जेयां दोस्तों ये हथियार समद्र में भी आग लगा सकता था हलनकि ग्रीक फायर पहला आग लगाने वाला हथियार नहीं था लेकिन ये अतिहासिक रूप से बहुत महतोपूर्ण था Greek fire के बारे में वास्तब में सबसे खास बात किये है कि इस पर कबजा करने वाली सेनाए भी इसे खुद के लिए फिरसे बनाने में नाकामियाब रहती थी आज तक कोई नहीं जान पाया है कि वास्तब में इस Greek fire का विनाशकारे mixture किस-किस ingredient से तयार किया गया था प्रचीन रूम में रहने वाले शासकों के लिए विश्वास घात, हत्या और बैक्स्टाबिंग आम बात थी इसलिए जाहर से बाते अपनी सुरक्षा का इंतिजाम करना बहुत जरूरी था आम तोर पर शासक खुद की रक्षा के लिए अंग रक्षकों को नियुक्त करना पसंद करते थे लिकिन रूम के शासक मित्री डेट्स 6 ने अलग तरीका चुना मित्री डेट्स को डर था कि कहीं उसके किस्मत में भी उसके पिता जैसी मौद न लिखे हो इस डर के चलते उसने रोजाना जहर का सेवन शरू किया वो जहर के खुराक को कम मात्रा में लेता जिससे कि वो उसके शरीर के लिए घातक नहो उसका मानना था कि जहर को लगातार नियमित रूप से लेने के बाद उस पर दुश्मनों द्वारा जहर दिये जाने पर कोई असर नहीं होगा इसी समाई के दोरान जड़ी बूटियों और कई दूसरे इंग्रीडियन्स को मिला कर एक विशेश मिश्रन तयार किया गया जो किसी भी जहर के लिए एक एंटिडोट है इस एंटिडोट को बाद में मिथ्री डीट के नाम से जाना जाने लगा यूं तो प्राचीन रोम रहसियों से भरा हुआ है लेकिन प्राचीन रोम से जुड़े सबसे आकरशक रहसियों में से एक है उसके मजबूत और सद्यों से बने हुए कॉंक्रीट हाबर स्रुक्चर्स 2000 वर्षों से समुद्र की लहरों से गिरे हुए ये structures अभी भी मजबूती से खड़े हैं आज की modern concrete की तुलना में Roman concrete ना केवल अधिक टिकाओ है बिल्कि ये वास्तप में समय के साथ मजबूत होता जाता है Researches के अनुसार Roman concrete चूने और जौला मुख्ये चटान को मिलाकर बनाया गया पानी के नीचे structures के निर्मान के लिए इस mortar और जौला मुख्य tough के mixture को wooden forms में pack कर दिया जाता था इसके बाद समुद्र के पानी और इस mixture के बीच chemical reaction चुरू हो जाता था इस reaction का product बनता था calcium, aluminium, silicate और hydrate जो कि बहुत strong bond होता है इसके तुलना में portland cement जो कि modern concrete है ज्यादा मजबूत bond नहीं form करती है नम्बो 5, Damascus steel Damascus steel जैसा किसके नाम से ये पता चल रहा है एक प्रकार का steel था steel का नाम सीरिया के एक शहर Damascus के नाम पर रखा गया है इसका इस्तिमाल तलवार या तीजधार वाले हथियार बनाने के लिए किया जाता था ये steel भरत से इंपोर्ट की जाने वाली wood steel की मदद से बनाया जाता था इन तलवारों का main feature ये है कि इनमें bandling और modeling के patterns दिखाई देते हैं जो बहते हुए पानी जैसे लगते हैं इस steel से बनी तलवार बहुती सक्त और तीजधार वाली होती है Damascus steel के production का original method इतिहास के पन्नों में कहीं गुम हो गया है इसलिए वर्थमान में इस steel को बनाना बहुती पेचीदा काम है इसके बावजूद कई व्यक्तियों ने दावा किया है कि उन्होंने Damascus steel को बनाने का original formula ढून निकाला है अगर हुम इतिहास को गौर से देखें और समझें तो हम ये पाते हैं कि steam engine का सबसे पहला जक्र Alexandria के महान अविश्कारक Heron ने किया था उन्होंने इसे एक enolipine या wind ball का नाम दिया था उनके design में पानी को एक बड़े से sealed metal pot में रखकर एक heat source के उपर रखा गया पानी के उबलने से भाफ pipe में और फिर hollow sphios में जागे रही भाफ गेंद पर बने दो मोडे हुए outlet tubeों से निकल जाती है जिसके result से गेंद घूमने लगते है अपने design में उन्होंने जिस principle का इस्तेमाल किया वो आज के jet propulsion के principle जैसा ही है Heron के इस अविशकार को लोगों ने समय के साथ भुला दिया और नहीं इसका सहे इस्तेमाल किया गया लेकिन steam engine के कहानी यहीं खत्म नहीं होते है दुस्तों आज के समय में compass और बहुत सी technologies की मदद से हम समुद्र के कठिन सफर में भी अपनी मंजल की तलाश कर लेते हैं लेकिन करीब 1000 साल पहले जब compass का invention भी नहीं हुआ था तब वाइकिंग्स अपने घर से 1000 किलोमेटर का सफर तैकर उतरी अमेरिका जाते थे ये क्रिस्टफर कोलम्बस के समय से भी काफे सद्यों पहले की बैत है कुछ सबूतों के जरीए हमें ये पता चलता है कि ये बहादुर वाइकिंग्स सुरे और सितारों की positions को पढ़कर navigate करते थे लेकिन सूरज हमेशा उनका साथ नहीं देता था कभी कभी अपने लंबे सफर को तै करने के लिए उनको कोहरे और बादलों का भी सामना करना पड़ता था ऐसे स्थिती में वो अपनी मंजिल पर आखर कैसे पहुंचते थे उसका जवाब है sunstone ऐसा माना जाता है कि वाइकिंग्स के पास एक ऐसा stone था जो घने बादलों में भी सोरी की रोशनी का पता लगा सकता था इस light facturing crystal का इस्तेमाल कैसे किया जाता है कि आज भी रहे से बना हुआ है हमें से ज्यादा तर लोग drilling और hydrocarbon की खोज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली techniques की शुरुआत 19-वी शताबदी के आसपास मानते हैं हलें की drilling तकनीक को सबसे पहले चीन के सीचुआन प्रांट की एक salt producing industry में विखसित किया गया था ये कोई सुनी-सुनाई बात नहीं है बलकि इस invention के बारी में Mark Kurlansky की के book Salt of World History में विस्तार से बताया गया है विस्तोन टेकनोलीजी के आने के पहले ही इस शित्र में drilling तकनीक का इस्तिमाल brine और natural gas के production के लिए किया जाता रहा है 2000 साल पहले सीचुआन प्रांट में चीन ने गहरी drilling के शुरुआत की चीन की ये drills बहुत गहरी होती थी चीन में drilling का primary aim था नमक की खोज करना लेकिन समय समय पर brine की खोज में natural gas आम तोर पर methane भी प्राप्थ हो जाती थी चीन में methane का उत्पादन करने वाले borehole को firewall के रूप में जाना जाता था तो इस प्रकार से natural gas के लिए drilling की जाने लगी सही मायनों में ये एक तीर से दो निशाने लगाने का सही उदारन पेश करता है आज के समय में robot बनाने में हमने कितनी ही कामयाभी क्यों न हासल कर लियो लेकिन 1515 के दशक में एक mechanical share को construct करना जो चल सकता हो और साथी साथ राजा के खिद्मत भी कर सकता हो वाकई में कोई सरल काम नहीं था लेकिन लियोनार्डो जैसे जीनियस ने ये मश्किल काम भी कर दिखाया था उस समय में एक programmable robot का बनना बहुत बड़े उपलब दे थी इसके बावजूद भी लियोनार्डो की ये कामयाभी 2000 तक एक रहसी ही बनी रहे लेकिन अमेरीकी robotics विशेशाग मार्क रोमिस लियोनार्डो के इस invention को दुनिया के सामने लेकर आए लियोनार्डो की मशूर किताब दविंची जोड अट्लांटिक्स के नोट्स और ड्रोइंग के कुछ टुकडों को स्टडी कर रोश्यम ने बताया कि robotic share clockwork kart mechanism से चलता था इस design में share के arms के जरिये उसके movement को control किया जाता था लेकिन दविंची का ये robot इतिहास का पहला robot नहीं था समय में और पीछे जाने पर पता चलता है कि 13 अथाबदी के engineer इब्र इस्माइल इब्र अल्रजाज अल्जजारी द्वारा बगदाद में बनाए गए एक programmable robot के प्रमान मिले हैं उन्होंने programmable robot के रूप में musicians का group बनाया था जो कि बड़े और मशूर लोगों को entertain करते थे करीब 2004 में National Trust for Scotland द्वारा ancient site पर खुदाई की गई इस खुदाई से हमें मिला एक calendar जियां दोस्तों एक calendar लेकिन ये कोई आम calendar नहीं है ये calendar system लगभग 10,000 साल पुराना है और इस वज़ा से ये दुन्या में खो जा गया अब तक का सबसे पुराना calendar है वरिन फील्ड क्राट्स एबडीन शायर में 12 गड़ों की एक 50 मीटर लंबी रो मिली है जो Stone Age ब्रिटन्स द्वारा बनाई गई थी और जिनका इस्तेमाल लगभग 8,000 BC से 4,000 BC के बीच किया गया था रहसियों और बेहतरीन टेकनोलीजी से जुड़ी ये discoveries हम एक बार फिर से दिखाती हैं हमारे पूरवज इतने भी primitive नहीं थे जसा के हेस्टरी के किताब हमें बताते हैं तो दोस्तों ये था आज का वेडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो इसे सब्सक्राइब करना मत भोलना धन्यवाद